आईए भक्तु आज सुनते हैं शावन सोंबार बर्त कथा तो एक बार बोलिए प्रेम शेशीव जी की जय माता पारबती की जय अगर आपकी कोई मनोकामना पूरी नहीं हो रही है या फिर तमाम पर्यासों के वाबजूद आपको केरियर में सफलता नहीं मिल रही है या बेक्तिगत जीवन में परेशानी चल रही है तो परेशान नहो इस बार सावन सोंबार का बर्त करें आल बर्त कथा सुने मानेता है कि सावन सोंबार के दिन बर्त रखकर इस कथा का पाठ करने या सुने से मन्चाही मुरादे पूरी हो जाती है कथा के अनुसार एक समय की बात है एक साहुकार था जो भगवान सीव का अनन्य भक्त था उसके पास धन्य धन्य की कोई कमी नहीं थी लेकिन उसके कोई संतान नहीं थी इसी कामना को लेकर वह रोज सीव जी के मंदिल जाकर दीपक जलाया करता था उसके इस भक्ती भाब को देखकर एक दिन माता पारवती ने सीव जी से कहा है प्रभु यह साहुकार आपका अनन्य भक्त है इसे संतान का कश्ठ है आपको इसकी मदद करनी चाहिए पारवती जी की इच्छा सुनकर भगवान सीव ने कहा कि हे पारवती इस संसार में हर पढ़ानी को उसके कर्मों का फल मिलता है और जिसके भाग्ये में जो हो उसे भोगना ही पड़ता है लेकिन पारवती जी ने साहुकार की भक्ती का मान रखने के लिए उसकी मनोकामना उ करने की इच्छा जताई माता पार्वती के आगरापर सीव जी ने साहोकार को पुत्र प्राप्ति का बरदाम तो दिया लेकिन साथ ही यह भी कहा कि उसके बालक की आयू केबल बारा बर्ष होगी माता पार्वती और भगवान सीव की बात चीत को साहोकार सुन रहा था उसे न तो इस बात की खुशी थी और ना ही दुख वो पहले की भाती सीव जी की पूजा करता हूँ समय के बाद साहोकार के घर एक पुत्र का जन्म हुआ वह बालक एगारा बर्ष का हुआ तो उसे पढ़ने के लिए कासी भेज दिया गया साहोकार ने पुत्र के मामा को बुला कर उसे बहुत सारा धन दिया और कहा कि तुम इस बालक को कासी भीद्या प्रात्वी के लिए ले जाओ और मार्ग में यक कराना जहां भी यक कराओ वहां पढ़ावनों को होजन कराते और दचना देते हुए जाना दोनों मामा भतीजा इसी तरह यक कराते और बढ़ामनों को दान दचना देते कासी की ओर चल परे रात में एक नगर परा जहां नगर के राजा की कन्या का बिवा था लेकिन उस राजकुमार से उसका बिवा होने वाला था वह एक आख से कनहा था राजकुमार के पिता ने अपने कुत्र के कनहा होने की बात को छुपाने के लिए एक चाल सोची साहुकार के कुत्र को देखकर उसके मन में एक विचार आया उसने सोचा क्यों ना इस बालब को दुलह बना कर राजकुमारी से विवा करा दू बिवा के बार इसको धन दे कर विदा कर दूँगा और राजकुमारी को अपने घर जाओंगा लड़के को दुले के बस्त पहना कर राजकुमारी से बिवा कर दिया लेकिन साहुकार का कुत्र इमंदार था उसे यह बात अन्याय संगत नहीं लगी उसने अवसर पाकर राजकुमारी की चुणरी के पले पर लिखा की तुम्हारा विवा तो मेरे साथ हुआ है लेकिन जिस राजकुमार के संग तुम्हे भेजा जाएगा वो एक आख से कनहा है मैं तो कासी पढ़ने जा रहा हूँ जब राजकुमारी ने चुणरी पर लिखी बाते पढ़ी तो उसने अपने माता पिता को यह बात बताई राजा ने अपनी पुत्री को बिदा नहीं किया जिससे बरात वापस चली गई दुसरी और साहुकार का लर्का और उसका मामा कासी पहुचे और वहाँ जाकर उन्होंने यग किया जिस दिन लर्के की आयू 12 साल की हुई उसी दिन यग रखा गया लर्के ने अपने मामा से कहा कि मेरी तब्यत कुछ ठीक नहीं है मामा ने कहा तू अंदर जाकर हो जाओ सीप जी के परदान अनुसा कुछ ही देर में उस लरके के परान निकल गए मिर्थ भाजे को देख उसके मामा ने बिलाब सुरू किया संयोग बस उसी समय सीप जी और माता पारवती उधर से जा रहे थे पारवती भग्वान से कहा स्वामी मुझे इसके रोने के स्वर समग नहीं हो रहा आप इस बेक्ती के कष्ट को अब्यस दूर करे जब सीप जी मिर्थ बालक के समीप गए तो वह बोले की या उसी साहुकार का पुत्र है जिसे मैंने बारा बर्ष की आयू का वर्दान दिया था अब इसकी आयू पूरी हो चुकी है लेकिन मातर भाव से भी भोर माता पारवती ने कहा कि है महादेव आप इस बालक को और आयू देने की किर्पा करे अन्य था इसके बियोग से इसके माता पिता भी तरभ तरभ कर मठ जाएंगे माता पारवती के आग्रा पर भगवान सीव ने उस लरके को जीवित होने का बरदान दिया सीव जी की किर्पा से वह लरका जीवित हो गया सिच्छा समात करके लर्का मामा के साथ अपने नगर की योड चल दिया दोनों चलते हुई उसी नगर में पहुचा जहां उसका विवा हुआ था उस नगर में भी उन्होंने यक का आयोजन किया उस लर्के के ससूर ने उसे पहचान लिया और महर में ले जाकर उसकी खातीदारी की और अपने पूतरी को विदा किया इधर साहुकार और उसकी पतनी भूखे पियासे राकर बेटे की परतिच्छा कर रहे थे उन्होंने प्रन कर रखा था कि यदि उन्हें अपने बेटे की मिर्तु का समचार मिला तो वो अभी प्रांत याग देंगे प्रंतु अपने बेटे की जीवित होने का समचार पाकर वो बेहत परशन हुई उसी रात भगवान सिभ ने बेपारी के सपन में आकर कहा खेस रेट मैंने तेरे सों बार के बर्थ करने और बर्थ कथा सुनने से परसन होकर तेरे पुत्र की लंबी आयू परदान की है इसी परकार जो कोई सोम पारबत करता है या कठा सुनता है और पढ़ता है उसके सभी दुख दूर होते हैं और समस्त मरोकामनाई पुर्ण होते हैं तो एक बार बोलिए प्रेमशे सीव जी की जै माता पारबती की जै आरती सीव जी की ओम जै शिव ओमकारा स्वामी जै शिव ओमकारा प्राम्हा विस्नु सदाशिव अरिधांगी धारा ओम जै शिव ओमकारा एकानने चतुरानने पंचानने राजे स्वामी पंचानने राजे हन सासने गरुरासने विस्वा हन साजे ओम जै शिव ओमकारा दो भुजे चार चतुर भुजे स्वामी दसे भुजे आती सोहे तिरी गुनी रूपे नी रखीते तिरु बनी जन मोहे ओम जै शिव ओमकारा अच्छी माला बनी माला मुंड माला धारी स्वामी मुंड माला धारी तिरु पूरारी कंसारी करी माला धारी ओम जै शिव ओमकारा सेतांबर पीतांबर बाघांबर अंगे स्वामी बाघांबर अंगे सनिकादी की गरु नादी की भूतादी की संगे ओम जै शिव ओमकारा करी के माधिक मंडल चाक्रितिर सुलिधारी सुखिकारी दुखिहारी जगे पालने कारी ओम जया शिव ओमकारा प्रम्हा विष्णु सदाशिवी जानती अभिवेका स्वामी जानती अभिवेका मधु कहे तभी दो मारे सुरेभा यहीने करे ओम जया शीवा ओम कारा लाच्मी वाशा वित्री पार्वती संगा स्वामी पार्वती संगा पार्वती अरधंगी सिविला हरी गंगा ओम जया शीवा ओम कारा पर्वती सोहे पार्वती संकर करलासा स्वामी संकर करलासा भांगी धथूरी का भोजन भाश्मी में बसा ओम जया शीवा ओम कारा जटा में गंगा बहती है गल मुंदने माला स्वामी गल मुंदने माला से सिना गिलिप टावती ओधते मिर्ग छाला ओम जया शीवा ओम कारा कासी में बिराजे विश्विनाथी नंदी ब्रमिचारी स्वामी नंदी ब्रमिचारी निती उठी दर्सन पावती महिमा अतिभारी ओम जया शीवा ओम कारा तिरी गुने स्वामी जी की आरती जो कोई नरे गावे स्वामी जो कोई नरे गावे कहात सिवा नंदे स्वामी मने बांछेते फले पावे ओम जया शीवा ओम कारा प्रभु हरा सीवा ओम कारा सीवजी की जय माता पार्वती की जय